हेलो फ्रेंड, मैं प्रशांत सावंत आपका स्वागत करता हूं और आज हम सीखेंगे CNC programming. टॉपिक है Pocket Milling. प्रीवियस लेक्चर में हमने Pocket Milling में कोर कैसे मैन्युफैक्चर करते थे वो सीखा था। इस लेक्चर में हम Pocket Milling में कैविटी कैसे मैन्युफैक्चर करते हैं वो सीखेंगे। इन दोनों में का डिफरेंस मैं आपको बता देता हूँ। तो कोर में क्या होता है, हमने यहाँ पे जो ज्योमेट्री दिया था उसके हिसाब से हमने उसका हेक्सागोनल का कोर मैन्युफैक्चर किया है, यानी कि उसके उस प्रोफाइल के साइड का मटेरियल हमने रिमूव किया है। तो ये हो गया हमारा कोर मैन्युफैक्चरिंग। और कैविटी में क्या होता है, जो प्रोफाइल दिया है हम हमें उस हम उस प्रोफाइल के अंदर का मटेरियल रिमूव कर देते हैं। ये हो गया हमारा कैविटी मैन्युफैक्चरिंग। तो कोर में क्या होता है, हम उस प्रोफाइल के बाहर का मटेरियल रिमूव करते हैं और कैविटी में हम उस प्रोफाइल के अंदर का मटेरियल रिमूव कर देते हैं। तो हम CNC programming बस तीन स्टेप में सीखते हैं। जैसे कि हमारा पहला स्टेप है, जो ज्योमेट्री हमें दिया है उस ज्योमेट्री के हम कोऑर्डिनेट कैलकुलेट कर देते हैं। देन उस कोऑर्डिनेट की मदद से हम उसका सब प्रोग्राम बनाते हैं और उस सब प्रोग्राम आखिर में हम मेन प्रोग्राम के साथ जोड़ देते हैं। बहुत आसान है, आपको जल्दी समझ में भी आएगा। बस ये वीडियो आप कंटिन्यू देखते रहिए। तो रॉ मटेरियल के तौर पे हमें ए स्क्वायर प्लेट दिया है जिसका डायमेंशन है सिक्सटी बाई सिक्सटी और उसका हाइट है ट्वेंटी एम एम। तो इस स्क्वायर प्लेट पे मशीनिंग करके हमें इस प्रोफाइल के हिसाब से उसका कैविटी जनरेट करने का है। तो इस फाइनल प्रोडक्ट के हिसाब से हम उसका टॉप व्यू और फ्रंट व्यू बनाते हैं ताकि हम उसका कोऑर्डिनेट कैलकुलेट कर सकें। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे पहले से उसका टॉप व्यू और फ्रंट व्यू बना दिया है। तो कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करने से पहले हमें उसका वर्क पार्ट जीरो सेट करना पड़ता है। जैसे कि हमने इस पॉइंट पे उसका वर्क पार्ट जीरो सेट कर दिया है, यानी कि इस पॉइंट पे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस दोनों जीरो जीरो है। इस तरह के प्रोफाइल के कोऑर्डिनेट कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैंने CNC programming in Hindi channel पे स्लॉटिंग ऑपरेशन के टॉपिक में अच्छी तरह से बता दिया है। आप चाहे तो वहाँ पे देख सकते हैं। तो इस पे ज़्यादा समय न लेते हुए मैं ये वीडियो कंटिन्यू कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे हमने कुल एक से नौ नंबर तक के कोऑर्डिनेट कैलकुलेट किए हैं और यहाँ पे उसके dimensions along to X axis और वाई एक्सिस दोनों यहाँ पे मेंशन किए हैं। जैसे कि मेरा फर्स्ट नंबर का कोऑर्डिनेट वर्क पार्ट जीरो से एक्स एक्सिस में प्लस ट्वेंटी फाइव पे है तो मैंने यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फाइव लिख दिया है और वाई एक्सिस में वो जीरो पे है तो यहाँ पे मैंने जीरो लिख दिया है। सिमिलरली सेकंड नंबर का कोऑर्डिनेट जो एक्स एक्सिस में प्लस ट्वेंटी फाइव पे है तो मैंने यहाँ पे एक्स एक्सिस में प्लस ट्वेंटी फाइव पे लिख दिया और वाई एक्सिस में वो फिफ्टीन में लिख दिया है, जैसे कि वो फिफ्टीन में है। सिमिलरली हम थर्ड नंबर का कोऑर्डिनेट कैलकुलेट कर देते हैं जो जो कि थर्ड एक्सिस थर्ड कोऑर्डिनेट हमारा एक्स एक्सिस में प्लस फिफ्टीन पे, तो यहाँ यहाँ पे हमने प्लस फिफ्टीन लिख दिया है और वाई एक्सिस में वो प्लस ट्वेंटी फाइव पे, तो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फाइव लिख दिया है।
वैसे ही हमारा चार नंबर कोऑर्डिनेट कैलकुलेट किया है, जो कि चार नंबर चार नंबर कोऑर्डिनेट हमारा एक्स एक्सिस में माइनस फिफ्टीन पे है तो हमने यहाँ पे माइनस फिफ्टीन लिख दिया है, और वाई एक्सिस में वो प्लस ट्वेंटी फाइव पे है तो प्लस ट्वेंटी फाइव यहाँ पे लिख दिया है। इसी तरह हम चार से नौ नंबर तक के कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करेंगे और यहाँ पे मेंशन करेंगे। तो चलिए अब हम इस कोऑर्डिनेट के मदद से हम उसका सब प्रोग्राम बनाते हैं। तो हमारे सब प्रोग्राम का नंबर है O one triple zero five और आप जो ये नंबर का सीक्वेंस देख रहे हैं वो हर एक ब्लॉक का नंबर है। तो मैं आपको पहले ये बता देता हूँ कि हमारा टूल जो है वो इस तरह ट्रैवल करने वाला है और उसका पाथ मैं आपको बता देता हूँ। तो मेरा टूल यहाँ से स्टार्ट होगा वर्क पार्ट ज़ीरो से और वो इस तरह से होकर देन यहाँ पे वर्क पार्ट ज़ीरो पे आके वो ख़त्म होगा। तो इस तरह से हमारा एक लूप जनरेट हो गया है और इस लूप के हिसाब से हम उसका मशीनिंग करेंगे। तो हमारा पहला ब्लॉक है इसमें एन जीरो वन जीरो, जिसमें हमने कोड यूज़ किए है G zero zero, G fifty four, G ninety, X zero, Y zero और उसे फिर दे दिया है five hundred M M पर मिनट का। तो हम जी जीरो जीरो जो कोड है वो रैपिड ट्रांसफ़र के लिए यूज़ करते हैं, यानी कि हमें मशीन पार्ट जीरो से वर्क पार्ट जीरो तक रैपिड लाने हैं, तो हम इसलिए हमने यहाँ पे G zero zero code use किया है। देन जी फिफ्टी फोर जो कोऑर्डिनेट होता है, जो कोड होता है वो हमने कोऑर्डिनेट के लिए सेट करा है, जहाँ पे हमने वर्क पार्ट जीरो सेट किया है उसके कोऑर्डिनेट के लिए वो सेट रहता है जीरो ऑफसेट। यानी कि हमारा मशीन पार्ट जीरो से वर्क पार्ट जीरो तक का जितना भी डिस्टेंस है, डिस्टेंस है अलॉन्ग टू एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, वो दोनों हमने मशीन के जी फिफ्टी फोर कोऑर्डिनेट में सेट किया रहता है। तो हम यहाँ पे जी फिफ्टी फोर से जी फिफ्टी नाइन तक के कोऑर्डिनेट यूज़ कर सकते हैं। अगर हमने यहाँ पे जी फिफ्टी फोर के बदले जी फिफ्टी सेवन या जी फिफ्टी एट कोड यूज़ करना है तो हमें मशीन पार्ट जीरो से वर्क पार्ट जीरो जीरो तक जितने भी डिस्टेंसेस है अलॉन्ग टू एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, उसका डेटा हमें मशीन के जी फिफ्टी सेवन या जी फिफ्टी एट कोऑर्डिनेट में सेट करना पड़ता है। देन जी नाइन्टी, तो हमने ये जो कोऑर्डिनेट जनरेट किए हैं, कैलकुलेट किए हैं, वो सब जी नाइन्टी के, जी नाइन्टी यानी एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग के हिसाब से हमने वो कैलकुलेट किए हैं, इसलिए हमने यहाँ पे जी नाइन्टी कोड लिख दिया है। और एक्स जीरो वाई जीरो यानी हमें यहाँ पे वर्क पार्ट जीरो तक मशीन पार्ट जीरो से टूल लेके आने का, इसलिए हमने यहाँ पे एक्स जीरो वाई जीरो लिख दिया है और उसे फिर दे दिया है five hundred M M per minute का। देन हम सिर्फ टूल जो है हमारा वो वर्क पार्ट जीरो तक लेके आए हैं, लेकिन हमने उसे अभी जेड में ट्रैवल करने के लिए फीड नहीं दे दिया है और आ, उसे डेप्थ ऑफ कट नहीं दिया है, तो हम उसे डेप्थ ऑफ कट दे देते हैं। तो अगला ब्लॉक हमारा उसी के लिए है तो हम जो ट्रैवलिंग करेंगे वो लीनियरली करेंगे ट्रैवल जेड एक्सिस में। तो इसके लिए हमने यहाँ पे जी जीरो वन कोड यूज़ किया है। Then जी नाइन्टी वन हमारा इंक्रीमेंटल प्रोग्रामिंग के लिए है और यहाँ पे हमने Z minus zero point one depth of cut दे दिया है और उसे फिर दे दिया है हंड्रेड एम एम पर मिनट का। तो हमें टोटल डेप्थ चाहिए चार एम एम का। तो हम ये लूप जो बनाया है वो कंटिन्यूस और बार बार दोहराएंगे ताकि हमें उसका चार एम एम का डेप्थ हमें मिल जाए। तो आ, हमने यहाँ पे जी नाइन्टी वन कोड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि वो हर एक बार माइनस जेड जो है वो ज़ीरो पॉइंट वन में चला जाएगा। देन हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है, हम वर्क पार्ट जीरो से एक नंबर के कोऑर्डिनेट तक आएंगे, लेकिन हम ये जो ट्रैवलिंग है वो लीनियरली करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पे जी जीरो वन कोड यूज़ किया है। देन हम पिछले ब्लॉक में जो जब इंक्रीमेंटल प्रोग्रामिंग गए थे वो अगेन हम एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग में आएंगे, इसलिए हमने यहाँ पे जी नाइन्टी कोड यूज़ किया है। और हमारा एक नंबर के जो कोऑर्डिनेट है एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव और वाई जीरो वो यहाँ पे हमने सीधा सीधा लिख दिया है। देन हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है, हमें एक नंबर के कोऑर्डिनेट से दो नंबर के कोऑर्डिनेट तक ट्रैवल करना है। तो हम यहाँ पे ट्रैवल करने के लिए सीधा हम लीनियरली ट्रैवल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पे जी जीरो वन कोड यूज़ किया है और आ, उसके कोऑर्डिनेट जो दो नंबर के कोऑर्डिनेट है एक्स एक्सिस में प्लस ट्वेंटी फाइव और वाई एक्सिस में फिफ्टीन, तो हमने यहाँ पे एक्स एक्सिस में प्लस ट्वेंटी फाइव और वाई एक्सिस में फिफ्टीन सीधा सीधा लिख दिया है। देन दो से तीन नंबर तक हम हमें सर्कुलर जाना है अभी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आर्क दिखाई दे रहा है, तो ये डायरेक्शन जो है वो एंटी क्लॉकवाइज है, तो हम इसलिए यहाँ पे जी जीरो थ्री कोड यूज़ करते हैं। तो इसका मतलब होता है जी जीरो थ्री का तो circular interpolation in anti clockwise direction. तो सो हमने यहाँ पे जी जीरो थ्री कोड यूज़ किया है और तीन नंबर के कोऑर्डिनेट जो है जो कि है एक्स प्लस पंद्रह और वाई ट्वेंटी फाइव, तो हमने यहाँ पे एक्स फिफ्टीन और वाई ट्वेंटी फाइव लिख दिया है और उसका रेडियस जो है वो यहाँ पे मेंशन कर दिया है आर टेन और यहाँ पे एंड ऑफ ब्लॉक का सिंबल यूज़ किया है। Then again G zero one यानी कि हमें यहाँ पे तीन नंबर से चार नंबर तक लीनियरली जाना है, तो हम यहाँ पे लीनियरली जाने के लिए यहाँ पे जी जीरो वन कोड यूज़ करते हैं और चार नंबर के कोऑर्डिनेट जो कि एक्स एक्सिस में माइनस फिफ्टीन और वाई एक्सिस प्लस ट्वेंटी फाइव है वो सीधा सीधा लिख दिया है। देन हमें चार नंबर से पाँच नंबर तक अगेन सर्कुलर जाने का है, क्योंकि यहाँ पे आर्क दिखाई दे रहा है, एक कर्व दिखाई दे रहा है, तो इसका रेडियस है टेन एम एम। तो हम हमारा अब ये डायरेक्शन हो गया है क्लॉकवाइज, तो हम क्लॉकवाइज जाने के लिए जी जीरो टू यूज़ कोड करते हैं। तो हमने यहाँ पे G zero two two code use किया है, जिसका मतलब होता है circular interpolation in clockwise direction, और हमने यहाँ पे पाँच नंबर के कोऑर्डिनेट डाल दिए एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव और वाई फिफ्टीन और उसका रेडियस यहाँ पे मेंशन कर दिया है। हम इसी तरह से पाँच से होकर छः तक आएंगे, छः से सात तक आगे सर्कुलर में जाएंगे और सात से आठ नंबर तक लीनियरली जाएंगे। अब आठ नंबर से हमें नौ नंबर तक अगेन सर्कुलर इंटरपोलेशन, लेकिन वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, तो हमने यहाँ पे जी जीरो टू कोड यूज़ किया है और नाइन नंबर के कोऑर्डिनेट यहाँ पे यूज़ किए है जो कि एक्स ट्वेंटी फाइव और वाई वाई माइनस फिफ्टीन है। तो हमने यहाँ पे वाई माइनस फिफ्टीन लिख दिया और उसका रेडियस यहाँ पे नोट डाउन कर दिया है जो कि आर टेन है। देन अब हम यहाँ से एक नंबर के कोऑर्डिनेट तक हमें लीनियरली जाना था, लेकिन हम एक नंबर से प्लस में आएंगे क्योंकि यहाँ का मटेरियल पहले ही कट में वो रिमूव हो चुका है। तो हम यहाँ से यहाँ तक आएंगे ताकि हमें एक लीनियरली कट हम ले सके इसका। तो हम वाई एक्सिस में अभी प्लस फाइव में जाएंगे, इसलिए हमने यहाँ पे G zero one code use किया है ताकि हमें लीनियरली ट्रैवल करना है। अब हम यहाँ से यहाँ तक जाएंगे जो कि वाई प्लस फाइव है, तो एक्स एक्सिस में वो प्लस ट्वेंटी फाइव वैसे के वैसी है। तो हम यहाँ पे कोड यूज़ कर रहे हैं G zero one X twenty five point zero और वाई प्लस फाइव। तो अब हमारा टूल यहाँ से यहाँ तक लीनियरली आया है। अभी हमें यहाँ से यहाँ तक जाना है तो हम उसे लीनियरली ही जाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे कोड यूज़ किया है। अभी हमारा एक्स जो है वो प्लस ट्वेंटी फाइव था, हमें उसे ज़ीरो पे लेके आने का है। तो अब हम यहाँ उसे यहाँ पे लेके आएंगे तो हमारा एक्स ज़ीरो हो जाएगा और वाई जो है वो प्लस फाइव में है तो वहाँ पे वाई प्लस फाइव हमें लिख दिया है। अब हम इस पॉइंट से again X zero Y zero कर देंगे ताकि हमने जिस पॉइंट से हमने मशीनिंग स्टार्ट किया था उसी पॉइंट पे हम मशीनिंग ख़त्म कर रहे हैं ताकि हमारा लूप कंप्लीट हो सके। तो हमने यहाँ पे एक्स ज़ीरो वाई फाइव कर दिया है तो हमारा टूल यहाँ पे आ गया था। अब नाउ हमारा N one four zero block जो है हमारा इसके लिए G zero one Y zero, तो हम यहाँ पे वाई ज़ीरो भी कर देंगे और हमारा टूल यहाँ पे आ गया है, यानी कि हमारा वो लूप कंप्लीट हो गया है। तो ये हो गया हमारा सब प्रोग्राम। तो हम ना हम हमें ये सब प्रोग्राम एंड करने के लिए यहाँ पे M ninety nine code use किया है। तो एम नाइन्टी नाइन का मतलब होता है सब प्रोग्राम एंड। तो चलिए हम इस सब प्रोग्राम की मदद से उसका मेन प्रोग्राम बनाते हैं। तो हमारे मेन प्रोग्राम का नंबर है O one triple zero six और आप ये जो एन नंबर का सीक्वेंस देख रहे हो हर एक ब्लॉक का नंबर है। तो हमारा पहला ब्लॉक है एन जीरो वन जीरो जिसमें हमने कोड यूज़ किया है M zero six T zero one. तो एम जीरो सिक्स का मतलब होता है टूल चेंज और टी जीरो वन का मतलब होता है कि हमने टूल मैगजीन में से एक नंबर का टूल सेलेक्ट किया है। देन हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है जिसमें हमने कोड यूज़ किया है M zero three S one thousand. तो एम जीरो थ्री का मतलब होता है स्पिंडल ऑन किया है हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और उसे फिर स्पीड दे दिया है one thousand R P M का। हम यहाँ पे एम जीरो थ्री के बदले एम जीरो फोर भी यूज़ कर सकते हैं, उससे क्या होगा तो हमारा स्पिंडल ऑन होगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। देन हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है जिसमें हमने कोड यूज़ किया है G zero zero G fifty four G ninety X zero Y zero, उसे फिर दे दिया है five hundred M M per minute का। तो जी जीरो जीरो का मतलब होता है हम टूल जो है वो मशीन पार्ट जीरो से वर्क पार्ट जीरो तक रैपिडली ला रहे हैं, उसका ट्रैवलिंग जो वगैरह हो रहा है वो रैपिडली ट्रैवलिंग होगा। देन हम हमने G fifty four code use किया है, वो जीरो ऑफसेट के लिए होता है क्योंकि क्योंकि हमने सब प्रोग्राम में G fifty four code use किया है उसलिए हम मेन प्रोग्राम में भी G fifty four code use कर रहे हैं।
अगर हम सब प्रोग्राम में जी फिफ्टी फोर के बदले जी फिफ्टी सिक्स या G fifty seven code use करते हैं तो हमें मेन प्रोग्राम में भी वही कोड यूज़ करना पड़ता है। Then जी नाइन्टी कोड हमने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि जी नाइन्टी का मतलब होता है एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग, और हमने जो हमारे कोऑर्डिनेट जनरेट किए हैं वो एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग के हिसाब से किए, इसलिए हमने हमें हमने यहाँ पे मेन प्रोग्राम में भी जी नाइन्टी यूज़ किया है। Then X zero Y zero का मतलब होता है हम टूल जो है वो मशीन पार्ट ज़ीरो से वर्क पार्ट ज़ीरो तक, यानी कि उसके सेंटर में ला रहे हैं जहाँ पे हमारा एक्स और वाई एक्सिस दोनों जीरो जीरो है, और उसे फिर हमने 500 हंड्रेड एम एम पर मिनट का दे दिया है। देन हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है G zero zero, G forty three, H zero one, Z fifty. तो जी जीरो का मतलब होता है रैपिड ट्रांसफर, आप तो जानते हैं। Then जी फोर्टी थ्री यानी कि हमने टूल लेंथ कंपनसेशन पॉजिटिव किया है। और एच जीरो वन का मतलब होता है कि हमने एक नंबर का टूल जो है वो हमारे आ, हमने एक नंबर के टूल के हाइट का डाटा मशीन के एच जीरो वन के ऑफसेट में हमने सेट किया है। अगर हम यहाँ पे टी जीरो वन के बदले हम टी जीरो थ्री यूज़ करते हैं, यानी कि हमारे तीन तीन नंबर का टूल यूज़ करते हैं, तो हम उस टूल के हाइट का डाटा एच जीरो थ्री ऑफसेट में सेट करना पड़ता है हमें। और जेड फिफ्टी का मतलब है हमने अभी भी workpiece के सरफेस से सरफेस और टूल में पचास एम एम का गैप क्रिएट किया है, गैप मेंटेन मेंटेन रखा है। देन हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है G zero one Z one F hundred. तो जो हमने गैप मेंटेन किया है वो हम कम कर रहे हैं, हम अभी भी टूल के टूल और workpiece के सरफेस में एक एम एम का गैप रख रहे हैं, क्योंकि हम ये जानते हैं कि अगर वर्क workpiece में कुछ रफनेस है तो हमारा टूल उससे डैश नहीं मारेगा और हम आ, हमारा machining operation Z one plus में ही रख के शुरू करने वाले हैं। लेकिन अब तक हमने मशीनिंग शुरू नहीं किया है, करने से पहले हम उसका कूलेंट चालू करते हैं। तो नेक्स्ट ब्लॉक में हमने M zero eight code use किया है, जिससे क्या होगा तो हमारा मशीन का कूलेंट ऑन होगा। अभी नेक्स्ट ब्लॉक जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम यहाँ पे सब प्रोग्राम कॉल करने वाले हैं। तो नेक्स्ट ब्लॉक में कोड क्या हमने यूज़ किए हैं जी वन फिफ्टी, यानी कि हमने general pocket milling cycle on किया है, तो मशीन को बता दिया है कि हमें Pocket Milling करने का है जिसमें हम कैविटी परफॉर्म कर रहे हैं। Then G forty one, G forty one यानी कटर रेडियस कंपनसेशन लेफ्ट। तो हमने ये कोड इसलिए यूज़ किया है क्योंकि हम यहाँ पे जो हमारा टूल पाथ है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, इसलिए हमने यहाँ पे जी फोर्टी वन कोड यूज़ किया है। अगर यही पाथ हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होता तो हम यहाँ पे जी फोर्टी वन के बदले जी फोर्टी टू यूज़ करते हैं। देन हमने यहाँ पे प्रोग्राम कॉल किया है। तो आ, हमारे सब प्रोग्राम का नंबर था O one zero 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 five.
तो वो चेंज हो गया यहाँ पे ओ के बदले हमने यहाँ पे पी लेटर यूज़ किया है, यानी कि हमारा वो सब प्रोग्राम हमने यहाँ पे कॉल किया है। देन क्यू जीरो वन का मतलब होता है हम हम हर एक लूप में पॉइंट वन का डेप्थ लेने वाले हैं, यानी कि वो डेप्थ ऑफ कट है। देन एक्स जीरो और वाई जीरो, ये जो हमारा वर्क पार्ट जीरो किया है और हम वर्क पार्ट जीरो से ही मशीनिंग स्टार्ट करने वाले हैं, इसलिए हमने वो X zero Y zero coordinate डाल दिए है। देन जेड माइनस फाइव यानी कि हमें टोटल डेप्थ अभी माइनस फाइव तक जाना है, क्योंकि हमारा workpiece का total depth four M M है और हमने यहाँ पे प्लस वन से स्टार्ट किया है तो वन प्लस फोर फाइव हो गया, इसलिए हमने यहाँ पे Z total minus five depth लिया है। Then R one retraction one, R का मतलब होता है रिट्रैक्शन वन। हम जब भी एक लूप कंप्लीट करते हैं तो प्लस वन वन के पास आएगा टू, यानी कि हमारा जेड में प्लस में आएगा, देन वापस वो पॉइंट वन प्लस करके जेड में चला जाएगा। देन जेड सिक्स, अब sorry J six, J six यानी हम हम incremental cut on Y axis ले रहे हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं हम हमारा टूल का पाथ ए है और हम यहाँ पे मशीनिंग करते हुए उतना हमारा मटेरियल रिमूव भी हो गया है, मशीनिंग भी हो गया है। लेकिन ये जो आप वाइट सरफेस देख रहे हैं यहाँ पे हमारा टूल नहीं गया है, यानी कि ये मटेरियल अब तक मशीनिंग नहीं हुआ है। हम जे सिक्स कोड यूज़ करने से क्या होगा, तो ये समझ लेगा कि हाँ मुझे कैविटी के लिए ऑपरेशन करना है और ये साइड का जो मटेरियल बचा हुआ है वो भी पूरा रिमूव करने का है, तो वाई एक्सिस में इंक्रीमेंटल कट लेता हुआ ये सब मटेरियल कट करेगा। हम वहाँ वहाँ जे के बदले आई भी यूज़ कर सकते हैं, तो आई करने से यूज़ करने से क्या होगा, तो हमारा जो कट हो लेगा वो एक्स एक्सिस में लेगा और ये मटेरियल रिमूव कर देगा। बस यही फ़र्क है आई और जे में। देन हम आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे के ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव हो तो हमारा फिनिशिंग अलाउंस है। देन डी ज़ीरो वन यानी कि हमने टूल के डायमीटर का डाटा जो है वो मशीन के डी ज़ीरो वन ऑफसेट में सेट करना पड़ता है। Similarly H zero H one H zero one के जैसे ही है, और उसे हमने उस ब्लॉक को हमने फिर दे दिया है five hundred M M पर मिनट का मिनट का। जब तक हमें हमारा रिक्वायर्ड डेप्थ नहीं मिलता है तब तक यही ब्लॉक रन होने वाला है। जैसे हमें उसका डेप्थ मिल जाएगा वो नेक्स्ट ब्लॉक पे फॉरवर्ड कर देगा और हमारा वो वहीं पे मशीनिंग ख़त्म हो जाएगा, यानी हमें वो प्रोडक्ट मिल जाएगा। लेकिन हम अब अब मशीन को रेफरेंस पे लेके जाते हैं। तो हमने यहाँ पे कोड यूज़ किए है G zero zero, G four T और जेड हंड्रेड। तो जी जीरो जीरो का मतलब होता है रैपिड ट्रैवल, रैपिड ट्रांसवर्स, और जी फोर टी का मतलब होता है जो हमने कटर रेडियस कंपनसेशन ऑन किया था जी फोर्टी वन कोड यूज़ के, हम उसे कैंसिल कर रहे हैं जी फोर टी कोड से। और जेड हंड्रेड यानी कि हम टूल में और workpiece में हंड्रेड एम एम का गैप क्रिएट कर रहे हैं। देन हम हमारा कूलेंट ऑफ करते हैं, जिसके लिए हमने कोड यूज़ किया है एम जीरो नाइन। देन हम हमारा स्पिंडल ऑफ करते हैं, जिसके लिए हमने कोड यूज़ किया है एम जीरो फाइव। देन हम वो पूरा टूल मशीन पार्ट जीरो पे लेके जाते हैं, यानी कि रेफरेंस पॉइंट पे लेके जाते हैं। इसलिए हमने यहाँ पे G twenty eight X zero Y zero Z zero code use किया है। और आखिर में हमारा ये मेन प्रोग्राम यहाँ पे ख़त्म हुआ है, इसलिए हमने यहाँ पे एम थर्टी कोड यूज़ किया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर इस लेक्चर में आपको कोई भी दिक्कत आता है, कोई भी प्रॉब्लम आता है या आपका कोई सुझाव हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और आपको ये वीडियो अगर समझ में आया है, ये लेक्चर समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching, good day.